दोस्तों अगर आप 2024 में बिहार बोर्ड से मैट्रिक या इंटर का एग्जाम देने वाले हैं तो आपके लिए काफ़ी बड़ी अपडेट निकल करके आ चुकी है। बहुत सारे स्टूडेंट का जो है यहाँ पर एडमिट कार्ड जारी नहीं किया गया है, यानी कि करीब छियासठ हज़ार स्टूडेंट को जो है यहाँ पर बोर्ड एग्जाम में बैठने नहीं दिया जाएगा। तो किन गलती के कारण उन लोगों को बोर्ड एग्जाम में बैठने नहीं दिया जाएगा और उन लोगों का एडमिट कार्ड नहीं जारी हुआ है, जिसके रिगार्डिंग कंप्लीट जानकारी आज के हम इस वीडियो में बताएंगे। क्योंकि हो सकता है कि अगर आप भी दो हज़ार चौबीस में बोर्ड एग्जाम देने वाले हैं और आप भी इस तरह का गलती किए होंगे तो आप लोगों का भी एडमिट कार्ड जारी नहीं किया जाएगा और आप लोग भी एग्जाम देने से वंचित रह जाएंगे। तो वीडियो में अंत तक बने रहिएगा, संपूर्ण जानकारी हम आपको बताएंगे। और वीडियो अगर आपको पसंद आए तो इसे Like Share जरूर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि जो भी इस प्रकार की अपडेट होगी सबसे पहले आप तक पहुंचती रहेगी। तो चलिए बिना देरी के आज के हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो जैसा कि अभी यहाँ पर आप देखेंगे, इसके लिए एक पेपर कटिंग जारी किया गया है, जिस पेपर कटिंग में बताया गया है फेल छात्रों के लिए प्रायोगिक परीक्षा का प्रवेश पत्र भी नहीं हुआ जारी। यानी कि दोस्तों जो स्टूडेंट फेल कर चुके हैं उन लोगों का प्रैक्टिकल का एडमिट कार्ड जारी नहीं किया गया है। और नीचे में यहाँ पर बताया गया है सेंटअप में छियासठ हजार फेल नहीं दे पाएंगे बोर्ड परीक्षा। यानी कि दोस्तों बोर्ड एग्जाम से पहले जो सेंटअप एग्जाम होता है उसमें करीब छियासठ हजार स्टूडेंट फेल कर चुके हैं, जो लोग जो है फाइनल एग्जाम नहीं दे पाएंगे। उसके बाद यहाँ पर बताया गया है मैट्रिक और इंटर सेंटअप परीक्षा में इस बार छियासठ हजार छात्र फेल हो गए हैं। अब ये छात्र बोर्ड परीक्षा में शामिल नहीं होंगे। बिहार बोर्ड ने इंटर प्रायोगिक परीक्षा का प्रवेश पत्र इन छात्रों के लिए जारी नहीं किया है। वही सैद्धांतिक परीक्षा का भी प्रवेश पत्र जारी नहीं होगा। यानी कि दोस्तों जो स्टूडेंट सेंटअप एग्जाम में फेल कर चुके हैं उन स्टूडेंट का प्रैक्टिकल का एडमिट कार्ड जारी नहीं किया गया और फाइनल एडमिट कार्ड जो जारी होगा वो एडमिट कार्ड भी इन लोगों का जारी नहीं किया जाएगा। उसके बाद यहाँ पर बताया गया है, बता दें कि बोर्ड ने पहले ही सभी डीईओ के माध्यम से सभी स्कूलों को इसकी सूचना दे दी थी। मैट्रिक इंटर की सेंटअप परीक्षा में उपस्थित होना और उसमें पास करना जरूरी है। परीक्षा के बाद सभी स्कूलों से उपस्थित और उत्तीर्ण छात्र छात्राओं की संख्या मांगी गई थी। इसमें लगभग बीस हजार विद्यार्थी परीक्षा में शामिल नहीं हुए। मालूम हो कि सेंटअप परीक्षा में फेल विद्यार्थियों में हर जिले के विद्यार्थी शामिल है। उत्क्रमित स्कूलों के पाँच हजार विद्यार्थी फेल, राज्य भर में पाँच हजार उत्क्रमित स्कूल है। इन स्कूलों से लगभग दस हजार विद्यार्थी परीक्षा में शामिल हुए, जिनमें पाँच हजार फेल हो गए। बता दें कि राज्य के दस हजार पाँच सौ तैंतालीस स्कूलों के तेरह लाख से अधिक छात्र इंटर परीक्षा में शामिल हो रहे हैं। यानी कि दोस्तों इस बार 2024 में जो है इंटर परीक्षा के लिए तेरह लाख से अधिक स्टूडेंट शामिल हो रहे हैं। उसके बाद यहाँ पर बताया गया है सोलह लाख विद्यार्थी मैट्रिक परीक्षा में शामिल हो रहे हैं। यानी कि दोस्तों मैट्रिक में करीब सोलह लाख और इंटर में करीब तेरह लाख के आसपास जो है स्टूडेंट इस बार बोर्ड एग्जाम देंगे।
उसके बाद यहाँ पर बताया गया है, पटना के डीईओ अमित कुमार ने बताया कि इस बार पटना जिले से सेंटअप परीक्षा में सात हजार छात्र छात्राएं फेल हो गए हैं। यानी कि दोस्तों यहाँ पर पटना का रिपोर्ट बताया गया है कि पटना में करीब सात हजार स्टूडेंट जो है फेल हो चुके हैं। उसके बाद यहाँ पर बताया गया है अब ये छात्र बोर्ड परीक्षा में शामिल नहीं हो पाएंगे, इसकी सूचना बिहार बोर्ड ने पहले ही दे दी थी। जैसा कि दोस्तों इससे पहले ही बिहार बोर्ड ने ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी करके बताया गया था कि जो स्टूडेंट सेंटअप एग्जाम नहीं देंगे या फिर जो स्टूडेंट सेंटअप एग्जाम में फेल कर जाएंगे वैसे स्टूडेंट को बोर्ड एग्जाम नहीं देने दिया जाएगा। तो दोस्तों जैसा कि यहाँ पर अभी आप इस पेपर कटिंग में देखें, इस पेपर कटिंग में बताया गया है कि करीब छियासठ हजार से अधिक स्टूडेंट जो है इस बार बोर्ड एग्जाम में शामिल नहीं हो पाएंगे, जबकि यहाँ पर जो है सात हजार से अधिक स्टूडेंट सिर्फ और सिर्फ पटना जिला का है, बाकी उनसठ हजार स्टूडेंट में सारे डिस्ट्रिक्ट का स्टूडेंट है। तो अगर आप भी सेंटअप एग्जाम नहीं दिए हुए थे या फिर सेंटअप एग्जाम को अच्छे से नहीं दिए थे, उसमें अगर आपको लगता है कि आप फेल कर जाएंगे तो आपको जो है बोर्ड एग्जाम नहीं देने दिया जाएगा और आप लोगों का जो एडमिट कार्ड आता है वो एडमिट कार्ड भी जारी नहीं किया जाएगा। जैसा कि आप लोगों को पता ही होगा कि अभी जो है ट्वेल्थ वाले स्टूडेंट का प्रैक्टिकल का एडमिट कार्ड जारी हो चुका है, तो जो भी स्टूडेंट का अभी प्रैक्टिकल का एडमिट कार्ड जारी किया गया है सिर्फ उन्हीं स्टूडेंट का बोर्ड एग्जाम का भी एडमिट कार्ड जारी किया जाएगा। जिस स्टूडेंट का प्रैक्टिकल का एडमिट कार्ड जारी नहीं हुआ है वैसे स्टूडेंट को बोर्ड एग्जाम में भी बैठने नहीं दिया जाएगा। साथ ही जो स्टूडेंट मैट्रिक का फाइनल एग्जाम 2024 में देने वाले हैं उन लोगों का प्रैक्टिकल का एडमिट कार्ड जारी नहीं किया जाता है, उन लोगों का डायरेक्ट फाइनल एडमिट कार्ड जारी किया जाता है। तो उसी में आप लोगों को पता चलेगा कि आप लोगों का जो है यहाँ पर परीक्षा में बैठने दिया जाएगा या फिर नहीं दिया जाएगा। तो दोस्तों बिहार विद्यालय परीक्षा समिति पटना द्वारा एक नोटिफिकेशन जारी किया गया है, जिस नोटिफिकेशन में बताया गया था सेंटअप में छियासठ हजार से अधिक फेल स्टूडेंट नहीं दे पाएंगे बोर्ड परीक्षा, जिसको लेकर कंप्लीट जानकारी हम आपको इस वीडियो में प्रोवाइड किए हैं। तो उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो काफी ज्यादा पसंद आएगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को एक लाइक कीजिएगा और इसी तरह के अपडेट पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। जय हिंद।